नमस्कार दोस्तों, आज के वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज के वीडियो में मैं ये कलरफुल चूड़ी बनाऊंगी और आपके साथ शेयर कर रही हूँ। देखकर बताइएगा ये कैसी लगी आपको। और ये देखिए, दिखने में बहुत ही खूबसूरत हैं ये चूड़ियाँ और बनाने में भी बड़ी ही आसान है, जिनको आप आसानी से पाँच मिनट में बना सकते हैं। आप इनको मैचिंग में सलवार सूट या साड़ी की मैचिंग का बना सकते हैं। आप कहीं फंक्शन में जा रहे हैं, आपके पास मैचिंग में चूड़ी नहीं है, तो आप इन्हें फटाफट पाँच में से दस मिनट के अंदर ही बना सकते हैं। और ये बहुत ही आसान है, फटाफट बन के तैयार हो जाती है, पहनने पे बहुत ही अच्छी लगती हैं। ये बिल्कुल न्यू ट्रेड है चूड़ियों का। एक बार आप ज़रूर से ज़रूर से ट्राई करिएगा इनको और फिर इनका फीडबैक मुझे देखिए दीजिएगा। देखते हैं कैसे बनाते हैं इनको। तो इसके लिए मैंने यहाँ पर चूड़ी ली है और इस मैं ग्रीन वाली चूड़ी को बना रही हूँ। तो मैंने नॉर्मल क्रोशिया लिया हुआ है, फिर मैं एक लूप बना लूँगी ऊन का और इसको इस तरह से पकड़ते हुए चूड़ी में डालकर पीछे की साइड से घुमाते हुए हमें निकाल लेना है धागे को, ताकि धागा चूड़ी के साथ में अटैच हो जाए। इस धागे को हम पकड़े रहेंगे और इसको साथ ही के साथ हम बुनते हुए इसको चूड़ी में अंदर की ओर कर देंगे, ताकि हमारा धागा जो है अच्छे से चूड़ी के साथ में अटैच हो जाए। ये देखिए, हमने चूड़ी के साथ धागा अटैच कर लिया है। अब हम एक लूप लेंगे, एक चैन ले सकते हैं आप, और फिर उसके बाद में एक लूप लेते हुए हम इसमें नीचे की ओर से क्रोशिया डालकर ऊपर से धागा खींचकर घुमा लेंगे और सिंगल क्रोशिया करेंगे। सिंगल क्रोशिया मतलब इस तरह से तीनों धागे एक साथ को निकालने हमको। ये देखिए, हम इस तरह से सिंगल क्रोशिया बना लेंगे। तीनों धागे एक साथ एक लूप लीजिए, नीचे से क्रोशिया घुमाकर और निकाल लीजिए। तो इस तरह से ये धागा खींच के मेरे पास तीन लूप हो जाते हैं। इनको हम एक बार में एक ही साथ निकाल देते हैं, उसे सिंगल क्रोशिया कहते हैं। नीचे वाला धागा हम पकड़े रहेंगे ताकि वो चूड़ी के साथ में अटैच हो जाए और चूड़ी कहीं से भी खुलने के चांसेस ना रहें। ये देखिए, आपको इस तरह से ही करना है, बिल्कुल बहुत ही आसान है। अगर आप थोड़ा सा क्रोशिया चला लेते हैं तो फटाफट से बना लेंगे। ये देखिए कितनी सुंदर भी लग रही है देखने में। और आपको इस तरह से करना है, इसी तरह से आपको पूरी चूड़ी में बनाना है। ये देखिए, मुश्किल से पाँच से दस मिनट का टाइम इसमें लगता है। अगर आप बहुत अच्छे से क्रोशिया चला लेते हैं तो पाँच मिनट में ही बन जाती है। अगर आप बिगनर हैं तो आपको थोड़ा सा टाइम लग सकता है, बाकी ये बन जाती है बहुत जल्दी से, बहुत आसानी से। कहीं जाने से पहले भी अगर आप इसको बनाएंगे तो ये बन जाएगी और आप इसको पहन कर फट जा सकते हैं। आपके पास एक नया फैशन रहेगा, एक नए फैशन की न्यू ट्रेंड की चूड़ी आपके पास में होगी। ये देखिए, आप इस तरह से बनाइए, बहुत अच्छी सी ये बनती है और पहनने पर भी उतनी ही ज़्यादा खूबसूरत ये लगती है। आप अपने मन की कलर ले सकते हैं।
ये देखिए मैंने यहाँ पर चूड़ी पूरी कर ली है। अब मैंने जहाँ से चूड़ी बनाना स्टार्ट किया था, सॉरी वो धागा निकल गया, तो यहाँ पर ये खुल गया है, तो मैं फिर से एक क्रोशिया बनाऊँगी। और जहाँ से हमने शुरू किया था उसी में डालकर क्रोशिया डालकर फिर धागा खींचकर निकालते हुए मैं स्लिप स्टिच कर लूँगी और यहाँ से इसका एंड हो जाएगा। ये मैं धागा खींचकर बड़ा करके इसमें से ऊन निकाल कर गांठ लगा दूँगी और इसको ये देखिए गांठ लग गई है और धागा कट कर दूँगी। तो ये चूड़ी बिल्कुल ही तैयार है। ये देखिए मैंने धागा कट कर दिया है। अब हमारी चूड़ी बिल्कुल ही तैयार है। देखिए ये बन के कितनी खूबसूरत लग रही है और पहन के तो और भी ज़्यादा खूबसूरत लगने वाली है। इस चूड़ी को आप ज़रूर से ट्राई करिएगा, एक बार ज़रूर बनाइएगा और बनाकर पहनकर उसके बाद में अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा कि चूड़ी आपको कैसी लगी, दिखने में कैसी लगी और पहनने में कैसी लगी। ये बनने में तो बहुत ही आसान है, जो आप आसानी से पाँच मिनट में बना लेंगे। वीडियो पसंद आई हो तो एक लाइक ज़रूर दीजिएगा, अपना फीडबैक कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर ज़रूर से कर दीजिएगा ताकि इस तरह के वीडियो आपके साथ मैं शेयर कर सकूं। ठीक है, इसी तरह की इंटरेस्टिंग वीडियो के लिए मैं नेक्स्ट वीडियो में आपसे मिलती हूँ। Bye bye.